भारत में ये मिठाइयाँ काफी ज्यादा फेमस है। क्या आपने खाई है ये मिठाइयाँ? ताज़ा पनीर और चाशनी में डूबे रसगुल्ले भारत के हर घर में बहुत शौक से खाए जाते हैं। रसगुल्ले को घर पर बनाना भी बहुत आसान है। इन्हें बनाने के लिए दूध, मैदा, नींबू और चाशनी की जरूरत होती है। भारत में लोग चाशनी में डूबी टेढ़ी मेढ़ी jalebi को खाना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। मौसम चाहे कोई भी हो, अगर गर्मा गर्म jalebi सामने आ जाए तो खाने के लिए मना नहीं किया जाता। भारत में लोग Laddu खाने के लिए अवसर की तलाश करते हैं। Laddu बेसन, मोतीचूर और आटे से तैयार करके अलग अलग तरीकों से बनाया जाता है। Barfi भारत की जानी मानी मिठाइयों में से एक है। गाढ़े दूध और चीनी को मिलाकर इस स्वीट डिश को बनाया जाता है। बेसन की Barfi, काजू की Barfi, पिस्ता से तैयार की गई Barfi भारत में बहुत ज्यादा खाई जाती है। बनारस की गलियों से निकली Rabdi आज पूरे भारत में धूम मचा रही है। पुराने समय में Rabdi केवल सर्दियों के दिनों में ही खाई जाती थी, लेकिन धीरे धीरे Rabdi साल के बारह महीनों में खाई जाने लगी है। डायमंड शेप में बनी काजू कतली एक मारवाड़ी मिठाई है जो इस समय पूरे भारत में फेमस है। इस मिठाई को काजू के पेस्ट के साथ तैयार किया जाता है। Rasmalai भारत के उत्तरी एवं पूर्वी क्षेत्रों में सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली मिठाई में से एक है। इसमें छेना एक रसगुल्ले जैसे आकार में होता है, जो केसर से तैयार दूध में डूबा रहता है।